लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट श्वाप चनल्स्ट शेड सि一下 खेटेस्ट। लेटेस्ट अप्रा चनल्स्ट अरो कर दो कर दो क्यों भाई इतने लोगों को एक साथ किस ने मारा वोई समझ में नहीं आ रहा है सर गले की चेन के लिए गले को हाथ की अंगूठी के लिए हाथ को काटने वाला आदमी इंसान नहीं हो सकता सर मतलब सिर्फ गोल्ड के लिए इतने लोगों को माड डाला क्या वो इंसान नहीं हो सकता, इंसान के भेश में छुपा हुआ भेडिया हो सकता है वो सब छोड़ो, कोई कुलू मिला है क्या? नहीं सर कैसे मिलेगा, आज कल क्या अपराधी कुलू छोड़ते ही कहा है सर, प्रेस वाले भी आगे सर क्या करूं इनका, इनसे भच भी तो नहीं सकते हैं मैं उन्हें किसी भी तरह हैंडल कर लूँगा तुम बोडी को पोस्ट मॉटम के लिए भीजवा दो देखते हैं, शायद कोई कुलू मिली जाए बोडी को एंब्लिएंस में चड़ाओ जल्दी सर, ऐसे महाल में दी आप इतने कूल हो, मतलब आपको कोई फिक्र नहीं है ओहो, फिक्र मतलब आपके कैमरे में मूँ गुता के टाइट क्लोज में आके, वो हत्यारे कोई भी हो चाहे कितने भी बड़े हो, उन्हें जब तक पकड़ नहीं लूँगा मुझे नीद नहीं आएगी, ऐसे सिनेमेटिक डियालोग बोलनों तब समझ में आगा क्या यह सब मुझे नहीं आता है इन हत्याओं के पीछे किसका हाथ है सर और उन्हें कितने दिनों में पकड़ सकते हैं यह बताएंगे इसकेस पे लगा हूँ यहे सर मैं इन फारूंब करूंगा सर नहीं सर मैं इंफारूंब करूंगा इतने लोगों के हत्या एक साथ कैसे हुई एक के बाद एक फोन करकर करके सुना रहे हैं अगर कोई बात पता चलती तो जरूर बताता सर एक प्रू भी नहीं मिला एक लिस्ट पोस्ट मॉट्टम रिपोर्ट में कोई क्रू मिले इसका वेट कर रहे हैं सर पोस्समाटम की रिपोर्ट आ गई है सर इस रिपोर्ट के अनुसार 15 लोगों की मौत एक ही साथ हुई है पर मुद्दा यह है कि यह 15 लोग एक घर के नहीं है अलग-अलग घर के हैं सभी एक ही समय पर मारे गए मतलब जरूर वो भी 15 लोग होंगे इ कि यह दो लोगों को पकड़ना मुश्किल होता है सर यह तो पूरी गैंग है जल्दी पकड़ लूंगा कि यह तो जो शया है जड़िए सर यह कि यह तो शयाँ प्रावर यह है जल्दी तो जल्दी जल्दी है है तो शया जल्दी थी जल्दीशर भीशिक रिप मंगलम भगवाल विष्णू मंगलम गरड़ धोजा मंगलम पुंडरी काक्षा मंगला या तनोहरी पुष्प समर्पीत कीजिए उसके वाद अक्षत समर्पीत कीजिए तत पच्चात ध्यान लगाईए शुब लगने सावधाना अक्षत लीजिए और समर्पीत कीजिए ये लीजिए इदमूर्त शुबम करोती यदि मंत्र नहीं पढ़ेंगे तो अच्छी वाइब्रिशन्स कैसे आएंगी शुबम करोती कल्याडम अच्छी वाइब्रिशन्स कीजिए कि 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 क्यों बेटा कली तुमने मुझे वादा किया था कि मेरी बेटी को पूरी तरह भूल जाओगे असी प्रतिशत तो भूल गया हूँ लेकिन मुझसे प्यार करके किसी और से शादी करने वाले की शकल कैसी होगी यह देखने के लिए आया हूँ अब यहां पर हल्ला मत करो बेटा बाकी 20 परसेंट भूलने के लिए मैं क्या करूं बताओ मेरे लिए ड्रिंक लेके आओ पी के भूल जाओंगा इसे यहां पर अच्छा नहीं होगा बेटा बोलाना है तो बोलो पीना पड़ेगा वरना मंगल सुत्र पैनाओंगा तुम ऐसा मत करो बेटा उसे भूलने का बंदोबस मैं करता हूं तब तक तुम पीते रहो केर बेटा सब तुम्हारे लिए यह पीए बेटा पीए पीए गांचना तेरी तो है वह अक्षेत इदर लाबे है कि तुम लड़कियां तो आमेजा खुशी ही रहती हो हम लड़के लोगी मर जाते हैं पकाड़ आदा देख्या नहीं है जी तो फिर देते ही लेक्यू लिया इदर ला बजाओ रहे पापा आ रहा हूं पापा बीच में क्यों खड़े हो आज जाओ क्यों रहे फिर से पीकर आया है कांचना की शादी हो गई पापा इसलिए पीकर आगया तेरी माने तेरे पैदा होता ही ये मुसीबत मेरे सर पर डाल दी मैं कब तक इसे जलूंगा पता नहीं क्यों रहे शरम नहीं आती है तुझे कंच हो पीते हैं यह क्या अब तक तो जी बरके डांट दिया और अब बेटाओं यह याद आया गया अरे जो भी हो आखिर हूं तो तेरा बाप भी ना अरे डाटा ही तो है अरे जो इसे भी तू क्यों दुखी होता है तो मेरी तरह बतसूरत है क्या पंडित जी बता रहे थे कि वो लोग कल सुभाई आ जाएंगे इसलिए आज थोड़ा कम पीना चल्दी सो जाना हुँँँ अरे निकलो पापा सहे नहीं पाना हुँ मुल्टी हो रही है क्यों इतना पुरा दिख रहा हुँ आप तो बहुती सुन्दर हो ना कपड़े तो देखो आपके क्या खराबी यह इन में बगबग करता है पापा हमें लड़की वालों गर पर जाना चाहिए यह क्या वह हमारे खर पे आ रहे है लड़की नहीं आ रहे है यहां उसका बाप आ रहा है वह हमारे घर की स्ठीथी और हमारी समरीद दी देखना चाहते हैं यह तो कमाल हो गया इसके लिए सुबह सुबह मुझे तयार क्यों किया और बेवजा रात को कम पी नहीं पड़ी आपको तो पता है ना मेरी रोज रात की आदत क्या तुम ने जितनी पी उससे कम बैने पी थी यार ठीक है यह पंडित जी आए पंडित जी आए वह नहीं दिख रहे है पता जी सुबह से फोन उठाई नहीं रहे है शाहाद उन्हें आपके बेटे के बारे में पता करके रिष्टा ना करने का यहीं कर लो खूब शराप पी हो और उसके बाद लोगों को डरा धमका के उन पर हाथ उठाओ हाथ पंडित जी हमें इन सब की क्या ज़रोत है लड़की को बुलवाईए ना अरे सुनो लड़की को ले आओ क्यों रे कैसी है सुवर्णा तुम ही यहाँ हमारी बेटी है मेरा बेटा पाप ने तुम मुझे बहुत बड़ा चटका दे दिया तु ऐसे मेरी और मत देख मुझे अजीब सा लग रहा है तुम्हारी मां के जाने के बाद मैं बहुत अकेला था इसलिए एक दिर अंधेरी रात में मेरे पिता के रूप मेरी आंखों के सामने होने पर मेरी जिन्दगी ऐसे नहीं तो कैसी होगी हमेशा दुखी तो रहूंगा ना चलिए इस समय में दिल को पत्थर की तरह मजबूर्ट कर लेना चाहिए है तुम लोग कहां जा रही हो इतने दिनों तक यह नहीं थे इसलिए यहां रह रही थी बेटा अब जब इनका पता चल गया है तो मैं यहां कैसे रह सकती हो तो है ठीक है अब चलिए समय कर चलना सुवर ना भाईया नहीं मुझे नहीं भाईया आपको ही देखो लड़की मैंने तुमको कली देखा मुझे तो मैं ऐसे मत बुलाया करो मुझे कुछ दिन तो लगेंगे ही ना मेरी भेहन ही हो ना तो तुम्हें भेहन के रूप में स्विकारूंगा ठीक है अब क्या है वो कॉलेज गाउं के बहुत पास था यहां बस से जाना होगा मुझे बस स्टॉप तक छोड़ देंगे चोड़ना ही पड़ेगा चलो वैसे क्या पढ़ रही हो डिग्री अब डिग्री पढ़के क्या कर लोगी रिष्टा देख रहे थे तब पढ़ाई छोड़ने का सोच रही थी पर अब क्या करें भाईया बेरोजगार पिता बिना नौकरी का भाईया इसलिए फिर से पढ़ मुझे पढ़ाई करने वाले बिलकुल अच्छे नहीं लगते पढ़ना है तो पढ़ो पर मुझे गुस्सा मताने देना एक रीच के दूंगा तो मुझ भट जाएगा तेरी तो जाओ यहां से जाओ शादी के लिए लड़की नहीं मिल रही है इसलिए मैं परिशान हो रहा ह दूसरी लड़की काम मिलेगी पता नहीं मुझे बताएगा तू अभी कहां से आ रहा है आपको बताने के लिए आपको बहुत बड़े जिम्मिदर बाप नहीं हो और नाहीं मैं कोई बहुत बड़ा जिम्हेदार बेटा हूँ अब बनाओ मैं आता हूँ प्रेश हो कर बड़े आये जानने वाले यह बहुत बोल रहा है यह लो नालो आपकी बेटिंग आया है वो तो अंदर बैट कर पढ़ाई कर रही है अच्छा उसका इस बीच पढ़ना बहुत ज्यादा ही हो गया है यह क्या ओमलेट के बिना ही ड्रिंक कर रहे हो आपके बीवी को आमलेट बनाने को बोलो सुवर्णा हां आ रही हो जी आ रही है क्या कली तो मैं यह तो दूपैर से भी रहे है ना बेटा अरे वो अंडे क्या हम लोग पिछली बाते कर रहे थे खाते पीते सब अंडे खत्म हो गया और क्या है ना सुवर्णा घर पे कोई नहीं था बयंकर तूफान तूम और मैं और इत्दा मंधिरा आप दोनों की प्रेम कानी देख नहीं सकता और वैसे भी मैं आप दोनों के बिच में क्या कर रहा हूं मैं जाके अंडे ले आता हूं नहीं बाप को अकेला चोड़के चले जाओंगे बिटा और इनकी बुड़ापी की प्रेम कानी कि अंगन वाड़ी केंद्र यहां पर जरूर अंडे मिल सकते हैं आपके पास अंडे होंगे तो देंगे क्या माता जी माता जैंगे लगता है अभी बेचारी नीन से उठी है आपके पास अंडे होंगे तो देंगी क्या यहां पर तुम जैसे शराबियों के लिए देने के लिए नहीं है गरीब बच्चे अनाथ बच्चे पढ़ने वाले बच्चों के लिए दे जाते हैं अच्छा है आप जैसों की वज़े से इस गाव का उद्धार होता है आप अंदर जाइए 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 अंदर जाइए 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 शराबियों के भगवान अगली बाहर ऐसे लोगों के पास नहीं जाओंगा रे बबाब कि यह अब तक बाहर क्यों बैठी है अब करूं है इससे बहुत करने की कोशिश करूं क्या ऐसे यहां दूक कियो खूं रहे हो मैंने तक कपका देख लिया है ओओ देख लिया ग्या ऐसे बाहर क्यों बैठी हो घर मेंकरंच नहीं है अच्छा गावंन मेंतो सब के पास है तुम्हारे घर पर क्यों नहीं है पता नहीं आके देखूं क्या देखो फ्यूज कहां है वहां पर फ्यूज गया था बाज ठीक है थोड़ा पानी मिलेगा क्या सीधे सीधे अंदर आओं सा पूछ सकती हो ना पहाना बनाने की क्या जरूरत है वह अभी तो परिचाही हुआ है ना ऐसे कैसे अंदर आ जाओं कोई बात नहीं आजाओ वैसे तुम्हारा नाम क्या है पारवति तो फिर मेरा नाम नहीं पुछोगी बताओ कोटिश वर रहाओ बाल कोटिश वर रहाओ वैसे घर में और कौन को नहीं है जब मैं चोटी थी तभी मा मर गई थी तादी की तबियत खराब है इसलिए पापा गाउं गये हुए है वैस तुमने मुझे पहले ही देख लिया है हां देखा है वैसे इतनी रात को तुम यहां क्या कर रहे है रोज रात को मुझे पीने के साथ गरमा गरम आमलेट खाने की आदत है वरना मुझे नीन नहीं आती घर पे अंडे खत्म हो गया इसलिए मैं बाहर आ गया अंडा तो बता त्रास्ता देतों मर्द रुखे का गया वैसे ड्रिंक कहा है मतलब ज्यादा ही पी ली यही पर. मतलब समझना घ्मा आ तुम्हारे उटते ही ऐसे असे थोड़े ही फ्रटॉर रात में तुम कहां शोई थी और कहा पर सोथी ?سم्हारे बगल बगल में ही शोई रीगर कितना फूल यह कि ech कर निधो और कितने यह पूली मैंने पता नहीं इस लड़की कि मेरे ऐसे उल क्यूं रहा वन हमत टूड़ा जाना या क्यों रोकिन कैशी। तुब वहां क्यों वा रहा है खात को ज्याहदा है करे कहा सो गया था पता भी नहीं हूं मेरा घर समझ गया यहीं पर्स हो गया सर दर्थ से फटा जा रहा है यार चाहे पिते हैं यार चेके चल हमें बहुत सारे काम है बाब ने बहुत भारी हो गया है और जोर लगाना पड़िया तो हफते पर से मुझे दिखा ही नहीं क्या बताओं यार अपनी तकलीफ घर वाले भ सोच रहों कि हैदराबाद जाकर टैक्सी के बिजनेस पर अपनी कार लगा कर मैं ड्राइवर बन जाओं गाहाओं में कुछ नहीं कर पाया तो ड्राइविंग करके क्या करेगा चल दीक है उतर एक राउंड लगाते है यह मरमा चला जा आराम से चलाना भाई लोन पर यह कार कि क्यों पी यह विया क्यों सुबह सुभे क्यों पियेंगे रात की अभी तक नहीं हों अब क्या काम करते हो तुम दोनों काम करने के उस्ट्भेले हो गया अभी तुमहरी काम करने की उमर नहीं हुई है तुम जैसे लफंगों से बात करना ही बेवकूफी है ए रामकृष्णा जीप में डालो इन्हें सर क्यों सर डरोमान मैं तुम्हें कुछ नहीं करूंगा एक बार जर अपना गाउं तो दिखाओ देखो गाउं में लुटने वाला एक चोरो का जूंड गाउं में आपना गाउं तो दिखाओ आने वाला है इसलिए थोड़ा संभल के रहो अगर गाउं में कोई नया दिखाई दे अगर किसी पर कोई भी शक हो तो यह लो मेरे नंबर पर फोन करना है ओके हाठीगे सर रामकृष्णा गाड़ी निकालो इसका यह क्या करूं मैं इसका यह क्या यह ऐसे क्यों देखके जारी है पर्वती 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 कहां चली गई ओ नारी यह क्या ठीक है बहार आने तो बताता हूं तुम यहां क्या करें हो तुमने शाम को ऐसे चिड़ कर मुझे देखा तो जब तुमने देखा तो अंदर बेचैनी हो रही थी मेरे इसलिए मैं पूछने के लिए आया हूं तुमसे तो यहीं पर पूछोगी क्या मैं ऐसा ही हूं कहीं पर भी आ जाओंगा और कुछ भी तुम जैसी लड़की कहीं नहीं मिलेगी पर चुम मुझे अच्छी तरह समझ पाए ऐसा लड़का कहीं नहीं तो ज़रूर होगा देखो ऐसी बड़ी-बड़ी बातें मुझे समझ में नहीं आती तो पीने के बाद मैं सुन लूँगा आया वाउच वैसी तुम कुछ कह रही थी याओ याओ आओ आओ और यसे दूर क्यों खड़ियो पास आओ ना हुआँ क्या है क्या रही थी से पहले ठीक है सुनो अब तक तुम मुझे पूछ रहे थे ना या मुझे तुम पसंध हो या नहीं जब तुम पुलीस की जीब से तो तर रहे थे यह देखकर मुझे बहुत बसाया इसलिए मैं तुम्हारे पर जुड़ गए यह देखो मैं बहुत एक कम बाते समझता हूं किस तरह पसंदू वो ठीक से बता दो तुम जो भी मांगो वो सब देदू तुम्हें जो भी मांगो मतलब चुम्मा मांगूंगा तुम्हें को चुआ तो नहीं न तुम ठीको न तुम्हें तो कुछ नहीं हुआ पर मेरे अंदर की नस्वे पूरी तरह खोल गई है अब मैं खुद को रोप नहीं सकता चला झालूओ झालूओ झालूओ। कर दो कर दो कर दो कर दो का दो आपरे बहुत पीली मेने राद को सरभारी हो गया है के निम्पू का रहसे क्या है लेकर आती हो चुझ अब से तो एक ही ब्रांड पिऊंगा मैं दो तीन ब्रांड पीने से सरफट जाता है बेट या क्या है कर सुबही छुव हो कि खाया होगा कि नहीं इसलिए यह सब यह ताकी मैं तुम्हें हमें यह लिए याह रेन गरउ अपने भात की शकिल देखके मैंने तुम्हें अंदर नहीं दिया नहीं तो कप का धक्क्ये देकर बाहर निकल देता अब जाओ जाम उसी बते ही है सुने भी नहीं मिलता क्या हुआ तुम अकेली यांक्यों बैठी हो क्या हुआ पापा उसे चिला कर क्यों बात की तुने अपने बाप को खाना दे रहा है यह उसे पाल रहा है तुम नौ महीने कोक में पलने वाला बेटा जब मा कह कर बुलाता है तब जो खुशी मिलती है वो मुझे नहीं पता है पर तु उसे रोज मा कहकर बुलाए इसका वो रोज इंतजार करती है तेरी किस्मत खराब है पैदा होता ही अपनी मा को खा गया अब अपनी मुर्खता से जो मा मिले उसे भी खो रहा है अपने बच्चों को ठीक से समालने वाली मा नहीं मिलती है ऐसे में बेवज़ा तुम तुम रोना बन करोगी तो मैं थोड़ी दिर तुमसे बात करूँगा मेरी माने मुझे दूद नहीं पिलाया नहलाया भी नहीं कपड़े भी नहीं पहना है खाना भी नहीं खिलाया कम से कम प्यार से पास मिले कर प्यार से कभी चूमा भी नहीं चंती हो क्यों क्योंकि मेरे पैदा होने पर ही मेरी मा बिचारी मर गई, मा का स्परश क्या होता है वो भी नहीं जानता था मैं, लेकिन ये सब कुछ नहीं था फिर भी मैं बड़ा तो हो गया, इसलिए शायद मा क्या होती है मैं जानता नहीं हो, मा तुम एक बात बताओ, भगवान सब के पास तो नहीं ज तुम मेरे पिता के बारे में सोचती हो ऐसा मुझे लगता था लेकिन कल पता चला कि मेरे बारे में भी सोचती हो तब मेरे दिमाग में अखल आ गई थी एक बात बताओं एक इंसान को कोई आदत नहीं है मतलब उसके पास वो चीज नहीं है उसी तरह मेरी मां मेरे पास नहीं ह इसलिए मुझे तुम्हारी आदत नहीं है, बात तो इतनी सी है, पर मुझे तुम पर चिलाना और तुम्हें रूलाना नहीं चाहिए था मा, एक बात पर तुमने गौर किया होगा, अब तक अंजाने में मैंने चार-पांच बार तुम्हें मा कहके पुकार आये, देखो, आज के लिए बस कारण ढूंते रहते हैं, क्यों पापा, आपको खुशी होती है या दुख होता है तो आप रोग नहीं पते हो क्या, तेरे लिए मैं बदलू क्या, ठीक है देखो, यह रही, मेरी मा, और जो कॉलेज गई है, वो मेरी बेहन है, अब आप को नहीं है, वो आपको लोगों से परीचे कराऊंगा चला, ठीक है बेटर, आज मैं खुशी में प्यूंगा इंदू मता यह मेरी मा ऐ अच्छा, बचपन से मेरी मा नहीं है, ऐसा कहते देना, यह देको मीरी मा, ठीक है, ठीक है, भाइ, मेरी मा है, आप, दादा जी, मेरी मा जीते रहो, वो देखो हे मरम मा मेरी अर yol में बता है कि यह बाला कि मा है तेक तीक तु जा इसा कोron UK यहां क्यों लाया है बेटा थाधा ला इक अरिग उन्सान से तुम्हें मिलाना है मा मा वह क्या वो एक यह क्यों लाया कि है नहीं है यह आ एक वह बाद में परिचाय कराता हूं, चलो क्यों, चचाय से बाहर खड़े हो, क्या हुआ, सुभा मेरी पेटी kali गई थी, अभी तक हाई नहीं, पता नहीं क्या हुआ होगा आपकी भी बेटी नहीं आई क्या, हमारी बेटी ही नहीं इस गाउं की कोई भी लड़की नहीं आई है ये क्या कोई भी नहीं है ठीक है चाचा आप अंदर जाइए मैं देखता हूँ चाचा चिंताल पूड़ी की लड़की को बस में आते वे देखा क्या पता नहीं बेटा लटकी को बस में चड़ते देखा पता नहीं भाई एक और चंसा चनतलपूुडी की लड़की बस में चड़ते देखा नहीं देखा बाबू है को सभाव से यहीं पर होते हो ना कैसे नहीं देखा अरे मोझाने बता चल जा कि यहां कि यहां कि बेटा इतना परेशान क्यों हो हमारे गाहों की लड़किया अब तक लौटी नहीं कौन वह चिंतल पूरी जाने वाली लड़किया हां गुरुजे आपको कैसे पता हूं एक मिनट हुँ शक हो रहा था इसलिए मैंने निकाल लिया है चिंतल पूरी वाली बस का एक्चिडेंट हो गया है पीछे मैं उस तरफ जा रहा हूं लिव चाहिए तो बैठ जवाओ चले क्या हां ठीक है पर चलते हैं कि गुरुजी एक मिनट मैं अभी आता हूं हुआ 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 है ज़रा इक बार दीजिए और मुझे पेंद दीजिए हुआ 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 है बार दी बार दी एव हुआ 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 कि पार्वते ये ये रोज मैं बिल भरता हूं आज तू भरेगा हेलो रोज मैं शर्थ जितता हूं इसलिए तू बिल भरता है जाने के बाद भाद है वर्ना मैंने बाता हऊं शर्थ के पैसे से मैं धारू बिता हूं मैं शर्थ के पैसे कैसे दे पाऊँ गाराज मैं जीटूंगा है ये ने उतनाघ गया थीक है इस पर ही शर्ट लगाता हूँ है यह वहां पर उस आदमी को देख मोच साफ करा उसको देख तो यह उसे हैसाना होगा बस इतना साइना अगर मैंने गाना गाया ना तो लोग अस्ते अस्ते पागल हो जाएंगे अभी देख मां भी क्या करता हूँ हाँ है है धड्यल आलो नशा शराब में होता तो नाच्टी बोतल अरे नशा शराब में होता तो नाच्टी बोतल नशे में को नहीं है मुझे बताओ जाए मेरे यहां से लेकर यहां तक हर जगा पर जल रहा है और तो मुझे और जला रहा है अब है मैं केस हालत में बैठा हूँ और तू गाना कौन सा गाना अब बोलो भाई क्या तकलीफ है आपको हमारे गाउं की लड़की या कॉलेज से अब तक खर नहीं आई जिस लड़की को मैं चाहता हूँ वो भी उन में से एक है क्या हुआ होगा यह सुचकर मुझे बहुत चिंता हो रही है यह देखो यह गाड़ी का नंबर लेकर पागलों की तरह रास्ते पर घूम रहा हूं मैं यह तो अपने रिवेश का नंबर है ना हाँ उसी का है तुम उसे जानते हो क्या हाँ मैं इसे पहले वही बैच के साथ घूमता था ना चुदारने के लिए उसमें से बाहर आके शादी करके बिगद के बार में किसने पूछा तुससे कहां मिलेगा बता गाउं के बार वाट अब फिशल के रोने गाने से कुछ नहीं होगा आज के बाद वही होगा जो हम लोग चाहेंगे आप लोग फिकर मत करो बाला आ चुका है एक एक की हड़ी पसली एक कर दूँगा इसे देख कर लड़कियां खुश हो गई मतलब ये इनका चानने वाला है मतलब इसे सबक सिखाना पड़ेगा हाथ पुड़ा साफ करी लेते हैं एई जरा संभाल तो इसे संभालो मत मैं संभालोंगा आजाओ कर दो आजाओ है कर दो एडरो कर jag कर दो । कर दो कर दो कर दो कर दो पर चलादू, रड़किया चाहिये क्या? एक एक को मार दूँगा अग्ग वर किसे चत्स कर दो अंजी कि थे तृज कि बुष्ट अँए अजी तनक ये तो किसी दो भीक है तो किसी सबींए, वॉुआ कि सुआ है अजी तो कि कर दो रुठा घुठा एे वे वजैसे कि उपेंगरा ए देला या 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 यद्ञा कर दो टो पनाख आख या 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 यार्दिर युबागल कि अवचिता आ या या झाल झाल लगता है आ रहे हैं लगता है उसी ओटो में आ रहे हैं आ गही कुछ नहीं चाचा गाओं के भार बस रुग गई दिना तो उन्हें ले आया मेरी बेटी को कुछ हो पता मैं मर जाता है चाचा इस गाओं में मेरा शब्द नहीं होता हमारा शब्द होता है ठीक है चाचा बहुत देर हो गई है जा कि सुझा चलो जाओ अरे रुको या हुआ तुम्हें अगर तुम आज वहां पर नहीं आते तो पता नहीं क्या हो जाता पुझे तो सोचकर ही जैल लग रहा है देखो तुम्हारे बिना एक घंटा रहना भी मुश्किल अगर बाद में कुछ हो तो मेरी गलती नहीं है एक बार गलती होने के बाद अगल में दोबारा की जाए तो गलत नहीं होता तो फिर रुकना और रोकना मुझसे नहीं होगा भाई साब पंडित जी ने जब आपके बारे में बताया तो बहुत खुशी हुई इतना अच्छा रिष्टा मिल गया हमें देखिए लड़की आ गई लड़की ने पढ़ाई कहां तक की है डिगरी तक पढ़ाई की है इसने उनको दो बेटी लड़की बहुत कुशद है इस कि यह क्या आपके घर में दिन में भी मच्छर घूमते हैं सिर्फ आपके घर में है या फिर पूरे गाउं में इस तरह से घूमते हैं यह तो लड़की इतनी सुंदर है इसलिए मैं इसलिक तक बैठा रहा वरना छूज निकालने से पहले हिए मैं यहांसे चला जाता क्यों तो करना बात यहां पर नहीं अकेले में यह थोड़ा लग रहा है चलो देखते हैं क्या कहता है अब आएं पर क्या-का बोल रहा थो बहुत रोता है इसलिए यहां लाकर मार। था आ उनुकर से शादी के बाद हमारी लड़की तेरे घर पे आएगी तो तू हमारे पास नहीं आएगा ना तो तुझे इस घर से क्या काम है एक चीज़ बताता हूं याद रखना हम जिस लड़की से शादी करते हैं उससे यहां पर रखना है या यहां पर रखना है सिर्फ इतना दिमाग म पापा मुझे रिष्टा मंजूर आगर आपको पसंद आयों तो हां कर दीजे चलिए ए इसे क्या हो ग्या वह भालते हैं नमचे आखी ठीक है चल्स बाधिया क्या यह ने उससरे आया तो ऐसे था जिसको जैसे समझाना चाहिए वैसे यैनकना औलॆ पारो दście ये क्या ये तो रो रही है अरो कि रो क्या हुआ और बोलो कि तेंड मेरे पेता की मौत हुई थी ये क्या तुम्हारे पापा की तैक नहीं इसले वो गाउं जाती थी पर ये बातें सुनने वाला और कोई नहीं है इसलिए तुम्हें बता रही हूँ कि अच्छा चुप हो जाओ हमारे दुखी होने से जाने वाले आते थोड़ी हैं मैं उनसे बहुत प्यार करती थी कि अच्छा देखो तुम बहुत दुखी हो बहुत डरी हुई हो इसलिए मैं तुम्हें पास रखे दिलासा नहीं दूँगा तुम मुझे पसंद हो तुम्हारे बिना में नहीं जी सकता ये सब बोलना मुझे नहीं आता पर एक चीज मैं बोल सकता हूं में दुखी होकर अपने पिता को अपने से अलग मत करोु दुख चुपा लो अपने पिता को भी चुपा लुँआ अगर तुम्हें मुझे पर विश्वास हे तो हिंमत से रही हूं कि धूर्वी मीस कारल कि अतो और क्यों रोकिए तुम ने मुझे किसी और में ला दिया अरे बाला हम दोनों को उस पहाड पर बैठ कर पिये वे बहुत दिन हो गए लेकिन तू रात में दिखता ही नहीं यह कहां रहता है अरे पीना आदमी के साथ करो के तो क्या मिलेगा उससे अच्छा कुछ और करना चाहिए अच्छा फिर पर आखे तो इतनी जल्दी किया है बताना हो बाते है जब तक माता बड़ा होते हैं हार लड़की हिम्मत से जीती है और अगर वो नहीं होते हैं तो हर दिन दर डर के जीना पड़ता है मा उठो ना मा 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 उठ जाओ ना मा बिटा तरो मत मैं अभी आता हूं तू का आ रहा है वहीं पर है अच्छा ठीक जाड़ी चाजी वह गाड़ी कर बहार है जाचा जाचा क्या हुआ बेटा जाचा गाड़ी है मेरा बीटा तो में ना गया चाचा चाचा क्या हुआ भैया पापाए नहीं है बाहर गए हुए पे जोटा पीतियों कि कोई भी नएए गर पे अ आ है टो यह चंदो चंदो आ रहा हुं यार क्या हो अभूल नहीं के लिए थे वगल में को रुण पने काट लिया रहे शाम को मुझे जाना यारे तुझे तुझे तुज़ए अगर उसकी जान मेरी कार में चली गई तो मैं तो फाल तुमा फसूंगा ना जान जाएगी ऐसा जो फिर फिर प्रस्टार लेकिन नवी खेत जाना है या रहा रहा है बाद में जा चलने को अधर्ड क्या इस अब आधा कि अधान कि अधान कि अधान कि अधान कर दो कर दो माँ उठो ना माँ डॉक्टर साब आए लगता है रास्ते में इनकी पहुत हो गया माँ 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 डॉक्टर वा अरे बाला क्या कर रहा है तू? याझ अगर उसे पहले अस्पटा ले जाते तो इसके जान बजाते ही, जाने वाली चली गई लेकिन इसके बाद एक बिजाने नहीं दूंगा, चला से तुन देगा की मार गाएगा कर दो को दिनते ने कि एक बार काओं के लोग यहां आ सकते हैं क्या जल्दी आईए यह आप इसे हमारे गाहन के यही अम्विलेंस यही है सर्वुस्वेन हमारे गाहों में एक औरच साफ के काटने से मर गई वो काटने वाले साप की गलती या मरने वाले की गलती नहीं है समय से हस्पिट fight ले जाने के लिए सहूलियत हमारे गाओं में नहीं है इस विए है ये ambulance, आज के बाद इस गाओं में एक भी जान नहीं जानी चाहिए मैंने तेरी आमदनी को तेरी जिंदगी को तुछ से चीन लिया ये सोचकर बुरा मतमान पूरे गाओं की लोग मिलकर मेने की पंद्रहाजार आमदनी देंगे इस गाओं के लिए काम कर अब से जिंदगी बचाना ही तेरी जिंदगी है समझा और इससे महान काम तुझे कहा मिलने वाला है एए याद रखना इस भू लोग से जाकर वापस ना आने वाली एक ही चीज़ है और वो है जान जान से बढ़कर और कुछ भी नहीं होता चल रहे है सर आपने मुझे बुलाया वह क्या है कि कल हमारे घर में फंक्शन है तो बताओ क्या-क्या रखना अच्छा होगा सर तो और क्या बोलू तुम्हें 74 लोगों को मरे वे 3 महीने हो गए अब तक तुमने एक भी रिपोर्ट सब्मिट नहीं की आखिर तुम कर क्या रहे हो सर उन्होंने एक या दो लोगों को नहीं मारा है पूरे 74 को मारा है सारे काम उन्होंने पूरी प्लानिंग के साथ किया है सर मतलब वो पकड़े न जाए ऐसा फुल प्रूफ प्लान किया है सर इसलिए सर इतना टाइम लग रहा है सर इसलिए उनसे पहले मैंने विलेज को टार्गेट कर लिया है सर मुझे थोड़ा टाइन दीजिए इस बार पक्का हाथ लग जाएंगे सर झाल संब्सार झाल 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 । सिर्फ झाल झाल पापा बुलेट तेरी मा ने अपनी चूडियां गिर्वी रखकर इसे खरीदा है मा इतना बड़ा प्यार मैं सहे नहीं पा रहा हूँ थोड़ा कम कर दो मा ठीक है अब खरीदी लिया है तो घुमाऊंगा जम के घुमाऊंगा कितना खुश है ना है नहीं गाड़ी है ना भगवान के पास जाके इसकी पूजा करवादे अब भगवान के पास नहीं जाना है मुझे देवी के पास तुम जाके तयार हो जाओ मैं अभी आता हूँ तो अभी नहां कराई हो पारोती थोड़ा प्यास ज्यादा ठाल कर एक बड़ी आसा ओमलेट बना कर लिगया हो ना अब तक मैं शुरू करता हूँ जाब जाना चाहिए अब तक मैं अब तक मैं है अमलेट का है अपसे यह दारू-बीडी सब्सक्राइब छोड़ दो चूड़ दूं क्या कहीरियो समझ में आ रहा है तुम्हें अब यह सब नया क्या है नया क्या है तुम्हें मेरी आदत होनी चाहिए और मुझे सिर्फ तम्हारी तो फिर हम दोनों के बीच में इन सब चीजों का पता था All you have बदलाओ आगया है यह मुझे पहले से इए बता था आ भा गया है वैसे तुम औरत हमनें तो मीठों को शुरूत में तूह अक्छे से रहती हो लेकिन तीन чार मैने गुजर नहीं होने वाला वैसे शुरुवात में तो तुम बहुती अच्छी थी ना मुझे पीने को दिया ओमलेट देखे चुम्मा भी दिया आखिर में सब आदमी जिस कुए में गिरते हैं उसमें मुझे भी धके लिया अगर सुधारने की कोशच करूं तो भी कलत है तो पीने वाला अच्छा आदमी नहीं होता बीड़ी पीने वाला अच्छा आदमी नहीं होता केवल तुम्हारी बातें सुनने वाला ही अच्छा आदमी होता है देखो वैसे आदमी कहीं और मिल जाएंगे जाके देख लो मैं अपनी तरह ही रहूंगा वैसे भी ये बाला उसकी आदतें छ इदर आबे इए अबे डौर की आना रहे आता हो उनुल है नहीं है इतनी रात को मिल नहीं हमने में यह उसाहिकर मेरा सर खॉरा था ना अब से तेरे लिए मैं मेरे लिए तु भी शादी नहीं करेंगा मैं बच्पन से इसे संभाल के उसे संभाल के ऐसा कहता है पर औरतों से संभाल के ऐसा तो कोई क्या प्रेट को बहुत कशाधी तक सर उठा के उसके बाद जिन्दगी भर सिर जुखा कर हम जीते हैं कि यह कैसा जीना आए तो क्या बोल रहा थेख बताना चाहिए जिससे समझ में नहीं आता समझ में आने वालों को बताया तो घेन आएगे लेकिन कोई मेरा पीछा कर रहा है प्रेसिए तुम्हारे चाचा की दव्यत ठीक नहीं है तुम्हें दवाई लेने जा रही थी लेकिन कोई मेरा पीछा कर रहा है तुम दरो मत ए मनम्मा चाची को घर पे छोड़के आजा चल जा ठीक है अरे जल्दीया आजा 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 आब बैट जाओ चाची वड़स्ट बड़स्ट मुझें वड़स्ट आट लोगस्ट लोगस्ट अर्ण आई! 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 कि अभाई वो क्या है कि एक आदमी मेरे पीछे पड़ा है किसी तरफ आ रहा था मैं जान बचाकर यहाँ पर आया हूं भाई यह के भाई आपने अपने आद्में गुमाड़ा नहीं किसी की वज़े से मैं पकड़ा जाओंगा यह पता चलते ही मैं उसे मार देता हूं यह जहां गिरा है इसे वहीं काड़ दो यह काम जितना आसान सुचा था उतना नहीं है अब हम कल से ही अपना काम शुरू करेंगे हम जनसंख्या के जानकारी के लिए आएं आपके घर में कितने लोग रहते हैं हाँ हाँ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो लुगे क candle कर दो कर दो कर दो तुम यहां पर क्या कर रही हो तुम जहां भी जाहो आजा सकते हो तो मैं यहां नहीं आ सकती क्या क्या कह रही हो नहीं कि बोलो मुझसे मिलने के लिए क्यों नहीं आये तो अब क्यों मिलू और यह चोड़ो वो चोड़ो ऐसा कहके मेरे सर पर बैठ रही थी और जब तक कुछ मांगी नहीं तब तक आदमी को वह अच्छी लगती है लेकिन मांगना शुरू कर दिया तो अंदर से बहुती है जब तक तुम्हारी जरूरत थी तब तक तो मेरे पास कुछी-कुछी आ रहे थे और मैंने कुछ मांग लिया तो मुझे छोड़ने की सोच रहे हो पीना छोड़ दो कहने पर मैं बाप को छोड़ दूगा तो तू क्या है तुम्हारा मन करेंका तो आओगे वर्ना नहीं क्यों यहां पर रुकियो जाओ यहां से तुम जब जब आए हो मैंने सब कुछ दिया है इसलिए ऐसी बाते कर रहे हो क्या बात कर यहों तुम यहां से निख्लो आइज हुआ कि यह क्या चाचा के घर पर इतने सारी लोग क्यों आ गए क्या हुआ होगा देखिए मेरे बेटे की विजए से अगर तुम्हारी लड़की प्रेग्नेंट हो गई है तो उसकी शादी कहीं और करवा दीजिए पैसे फालतु विचार मत किजिए कि मैं उसे अपने घर में ले जाओंगा पांच लाग रुपे दूँगा मैं आपको शा हां तुमने कुछ ऐसा वैसा किया तो फिर मेरे आदमी ये पूरा इलाका चला देंगे अच्छा मेरे बेटेने अगर क्या कहते हैं वो उसे सेफ्टी हां अगर सेफ्टी इस्तिमाल की होती तो मुझे आने की ज़रूती नहीं पड़ती सेफ्टी रखे बिना इसे पैदा करने से पहले अगर आपने सूचा होता तो यहां तक आने की नौबत नहीं आदी ना सर अच्छा तो और लोग हैं रुक जाओ ठीक है मुझ पर गुस्सा है लेकिन इस यजमान पर बहुत प्यार है खुद पर जिसको भरोसा है वो भार आजाओ लड़ते हैं चलो वो क्या है ना चाचा ने बहुत ही महनत से इस घर को बनाया है अगर इस घर को कुछ हुओ तो मैं से नहीं पाऊंगा इसलिए थोड़ा बाहर जाकी लड़ते हैं हूं है आजा जा आजा आजा हूं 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 आजा हूं हूं कर दो कर दो कर दो कर दो आए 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 आए! मेंने खरीदा ता कि मैं मार सकू। तू मार सके इसलिया नई? कर दो कर दो कर दो कर दो कर दॉट कर दो कर दो ऐसे क्या दिख रहे हो सर उन्हें तो अब ले ही जाना होगा सर मैं आपको एक बात बताता हूँ सुनिए सीने पर मारूंगा तो सहने वाली उमर नहीं है आपकी वैसे ही यहाँ पर चोट लगे तो सहने वाली उमर नहीं है इनकी ऐसे में क्यों इनके साथ खेल रहे हो सर उसने इस पर भरोसा किया इसलिए अपने आपको इससे सौंप दिया समझ में नहीं आया ना फिर से कहता हूँ उसने इस पर भरोसा किया इसलिए उसने खुद को सौंप दिया ऐसे में आप क्यों गलत सही देख रहे हो सर मुझे पता है कि यह लड़का इस लड़की से बहुत प्यार करता है क्यों रहे है देख लिया ना बात को समझ के इन दोनों की शादी करवा दो वरना मुझे फिर से आप से मिलना पड़ेगा और कैसे मिलूंगा यह तो अब तक चलता हूं सर चलता हूं वह चलता हूं सर अब तक मैंने घुस्ते में आपको बहुत कुछ बोल दिया मैं जो मन में आया वह बोल देता हूं एक करो ना से पर reflect अरे आपके बारे में नहीं सर इन दोनों के बारे में कुछ कहा दा सर उसने उस पर भरूसा किया था इसलिए मेरे भी समझ में आ गया नमस्ते सर चलता हूं यह इस तरह चल के कहां जा रही है लगता है अब तक गुस्सा इसका कम नहीं हुआ है अब क्या जानकरी मैं खुद आया हूं यहां अब क्या गुस्सा जाना चाहिए बस इतना ही ना मारे सकते हैं यह और म्हारो आप हॉझ वह करते हैं अब कम गुस्सा पैड मारा ना काम हो ग्या अचा मैंने एक मारा इसने न्यांग कंक्ण कि तो हीवगा वैसे अब चल के जा रही हो बस में जा सकती हो ना मैं ऐसी ही हूं जब गुछ में होती हूं तो कुछ भी नहीं सोचते बस ऐसे चलती रहती हो वह तो है तुम घुंसे में बस या ट्रेन में क्यों चड़ोगी बलकि मुझ पर गुछा होता होता है अब हुआ है ठीक है तो मैं चलो हां अंदर नहीं आओगी क्या किस लिए आज मेरा जनम दिन है वैसे तो आने के बर मैं सोच रहा था लेकिन अब जरूर आऊंगा हुआ कि यह क्या है यह मैंने पहले खरीदा अब काम आ रहा है ऐसा क्या है इसमें वह जब से मैं चवान हुआ हूँ तो रात को वीडियो देखने की आदर लग गई है ना उसमें लड़किया बहुत अच्छे से तयार होती है पता है तो ऐसे कपड़ों में तुम कैसे लगो कि यह देखना है मुझे से कितने सालों से रह रहा है यहां पर यहीं पर पले बड़े हैं ठीक है जा वैसे रामकिष्णा हमेश्ठ तुम ही नजरा आते हो तुम्हारे एसा ही कहाँ पर है सर ऐसा क्यों उनकी बीवी के साथ उनका तलाग हो गया है ना इसलिए वह सब भी पकड़े जाएंगे इस बात का भरोसा दिन बर दिन कम होता जा रहा है सर देखो रामकिश्णा तुम्हारी आमदनी कम है ना इसलिए भरोसा भी थोड़ा कम है मेरी आमदनी थोड़ी ज्यादा है इसलिए भरोसा भी थोड़ा ज्यादा है उन्होंने गलती किये ना तो पकड़े भी जरूर जाएंगे वैसे भी बातों में टाइम वेस्ट करने से अच्छा दूसरे गावं में चान बिन करते हैं चलो गाड़ी निकालो ठीक है से अ अरे आओ पचानक आईये अंदर आईये मा पापा आए आए बैठिये ना मा आए आए पापा बैठो माजी नमस्ते जी नमस्ते आओ पापा क्या बात है संदी जी लड़की को देखने आयवे बहुत दिन हो गया आपकी तरप से कोई संदेशा ही नहीं आया मैंने इसे बहुत सारी लड़कियों की तस्वीरे दिखाई लेकिन ये किसी भी तस्वीर को नहीं देखता है ठेक से ये सो भी नहीं पा रहा है बाप हो न मुझसे ये सब देखा नहीं जाता इसलिए इसे यहां लेकर आया आमें भी लड़का बहुत पसंद आया है लेकिन आपने कुछ ज्यादा देहज मांग लिया तुम अरे उस वक्त मेरे बेटे में बहुत ज्यादा गमंड था लेकिन आपके बेटे ने सब उतार दिया देखिए दहेज के लिए मैं अपने बेटे को बेज नहीं सकता शादी का पूरा खर्चा मैं उठाऊंगा हां बस आप हां कहां कहां दें मेरे लिए काफी होगा ठीक है जी अच्छा दिन देखके पंडित जी को लेकर हम आपके घर आ जाएंगे महुरा तकने के लिए मुझे बहुत खुशी है कि आप मान गए अच्छा जी चलते हैं चलो बेटा एक मिनिट रुकिए अब यह हमारे घर का लड़का हो गया है आप जाहिए पूरा गांव अच्छे से दिखा के रात को बढ़िया से खरीदारी करवा के घर पर भिजवा दूने वह ऐसे ही कर ठीक है ठी तो जीजो आज रात में एक बढ़िया सा धाबा है धमाल करका है तुम यहां क्या कर रही हो अच्छे बारो दे तुम्हें कितना भी संजाओ कोई फाइद हो नहीं प्योंगा मैं तुम्हारे आज जोड़ता हूं तुम्हारे पैर पढ़ता हूं बारो दे रुको ना बारो दे खोलो दर्वाजा खोला यहां पारो दे खोलो दर्वाजा खोला यह कैंगे वाप यह कितना रूरी है कि अब जरा रोना बंद करोगी क्या आरे मैंने कोई बहुत बड़ा महा पाप कर दिया कि जो तुम इतना रो रही हो मुझे दोगा दिया इना मतलब धुम्रपान करना और पीना नहीं होता है बलके तुम्हारे होते वह दूसरी लड़कीयों के साथ घुमना होता है जब यह बने लेट मालूंगा तो थोब्ला तूट जाएगा जो हुआ नहीं हो जाएगा सोचकर मुझसे जगणा मत करो कि अभर मुझे पैसे छादी नहीं करोगे और उससी बातं मत करो मैं तूम्हारे अज जोड़ता हूं तुम्हारे लिए मैं बाँत पागल हूं मेरी जान इसे लिए मेरी कसम खाने के बाद भी तुमने आज शराब पीना मतलब मेरी पीट पीछे तुम कुछ भी करोगे कसम खाने से अगर कोई मरता तो हमारे देश के आबदी इतनी नहीं होती समझी कसम मतलब भारोसा होता है और अगर वह भारोसा ठूट गया तो इस जिद्दगी का कोई फाइदा नहीं बाप्रे बाप्रे अब क्या चाहिए शादी करनी है बस यहीं ना कल सुभाई हमारी शादी होगी भारोसा नहीं है बारोसा नहीं है तो फिर किसी और तरह से तुमसे कल सुभाई हमारी शादी होगी ठीक है ना है इतने के लिए रो रही है एक मिनट वाला क्या है मैं अंदर नहीं है सकती क्यों अरे समझा करो ना ओ ऐसा क्या ठीक ठीक है सब जिस भग्वान हो मांते है वो लां तुम जिस भग्वान को मांती हो यहां आ जगे से क्या फरक पड़ता है यहीं पर कर लेते हैं पैना हुआ यह मंदिर है ठीक है चलो आओ यही है मेरा घर मामूली खतिरदारी नहीं होगी जोरों की खतिरदारी होगी तुम बिल्कुल फिक्र मत करो पापा पापा सुबा सुबा क्या कर रहे हो ऐसा लग रहा है पीने ही बैठे हो पापा यह देखिए मेरी बीबी आपको पहली बताया होता तो अच्छा देन महोर दहज यह सब बातें करते इसलिए शादी करके ले आ गया पती के रूप में मेरा जितना ख्याल रखेगी बहु बनके हमारे घर का भी उतना ही ख्याल रखेगी वैसे भी मेरे लिए इतना ही बहुत है कुछ नहीं माजी यह मुझसे यह बता रहा है कि यह शादी करके आया लडकी इसे दिखाई दे रही है लेकिन मुझे दिखाई नहीं दे रही है कहा है वो दिखात मुझे जीजु सच में यहां कोई नहीं है सच में कोई नहीं है कलरात को भी कोई है ऐसा कहके भाग गया थे क्या हो गया है तुम्हें जीजु यहें सी अरा मेरा पापा थी ब chin लेकिन आप तो में गया कि मत्रों कौन गया मैं आहरे क्या हुआ बाला पर बुर्णती और तीन महेने से तो किसके साथ गुम रहा है, मुझे क्या पता है? क्या हो गया इसे? पूछूँगा तो तू गुस्सा करेगा, इसलिए नहीं पूछा. मुझे लगता था कि तुझे किसी भूत ने पकड़ लिया है. यहीं, तू क्या बत कर रहा है? अगर पता है, तो पता है, ऐसा बोल. अरना पता नहीं है, ऐसा बोल. एई, अरे, बारो दे. घर को क्या होगे? बारो दे. कहाँ पर चली गए? यह सब क्या है? यह क्या है यह सब क्या है? अरू यह सब क्या है? यह सब क्या है. बारो दे! यह मुझे से यह बता रहा है कि यह शादी करके यहां है लड़की इसे दिखाई दे रही है लेकिन मुझे दिखाई नहीं दे रही है शच में कोई नहीं है कल रात को भी कोई है ऐसा कहके भाग गए थे क्या हो गया है तुमें मुझे लगता था कि तुझे किसी भूठ में पकड़ लिया है जर बोड़के अचिया खुमें लोड़के लिघकी वाशादी रही है लोड़के और रही है झाल थे किसी भूप थे खुमें क्या हुर है मेरे साथ भगवान, मेरी पार्वादी क्या हुआ इसे, चलते चलते रुगे लगता है भूट नहीं आ गई तुम अगर डरोगे तो मैं भूट जैसी ही दिखूँगी, अगर प्यार करने वाली लड़की की तरह देखोगे तब मैं तुम्हें पसंद आऊँगी देखता हूँ, देखता हूँ, तुम्हारे हाँ चुड़ता हूँ, देखता हूँ, सीना पड़ जाएगा कागी? कागी? सब कुछ अच्छा ही था, तुम कौन हो? मेरे पीचे ही क्यों पड़ी हो? सर्फ मुझे क्यों दिखाई दे रही हो? मेरे कुछ समझ में आये ऐसा कहो पापा, कोफी बेटी पारवती, प्रैदर आओ एक बार इस लड़के को देखो क्यों बेटी, लड़का पसंद आया ना? तो फिर कल मैं खुद उसके गाओ जाके उनकी स्थिती को देखके अगर पसंद आया तो उनसे रिष्टे की बात कर लूँ, ठीक है ना? ठीक है पाप थेखिए हुआ प्रेखिए ठीक है प्रेखिए लू झाली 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 किन झाली सब्सकिर이여 जाओ खाओ तुम लोग में, यहाइ कारेदा हुआ हुआ है हुआ है मच भख नहाँ ख़ हुआ हुआ खवआ जब लड़ नहाँ कर दो कर दो क्या हुआ कोच भी नहीं है आप क्या करेंगे रुक लो अंदर जाकर देखते है ध्यान से ए कौन हो तुम लोग पुम टेखते हैं प्च doğAK! पापा यार इसके बदन पर सोना नहीं है और नहीं घर में है सोना होता तो भी नहीं छोड़ते नहीं मिला तो भी नहीं छोड़ा जिंदा छोड़ते ते तो आमें तक लिफ होती अब भी वो 15 लोग इसी गाउ में हैं आज रात को गाउं के सभी लोगों को मारने वाले हैं उन्होंने तुम्हारे गाउवालों को मार दिया इसलिए या मेरे गाउवालों को मार देंगे इसलिए नहीं मैंने प्यार किया है तुमसे, तुम्हें मार दिया, इसलिए मैं उन कमीनों को मार दूंगा, तुम्हें किस तरह उन्होंने मारा ये मैंने नहीं देखा, लेकिन उन्हें मैं किस तरह मारूँगा तुम पास से देखना, चलो! कर दो झार कि आए रे लो जुटिया रिखिर शुटिया और शुटिया जुटिया डिए हमे लिद लो इंग लो अजया जए टू सुटें यह सुटें लो ख अं, भे ज़ सुटें लोग सुटें लोलो obs वोरू यह भी प्या रिशित दूने हैं! कर दो कर दो कर दो. कर दो कर दो क्वळिए से दो एक हा कि एक हुआ झा दो कि एक है पाने कि एक हुआ नुआ कि एक हुआ एक है कि एक हुआ है वा प्रूप टूच्टे लित अग्रादाओग को यह ही है हुआग को यह रज्से ऊखर पक्रादा दूप सहाथ अग कर दो कर दो कोई भी दिखाई नहीं दे रहा है क्या हो गया बाकी लोग कहा है है झाल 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 क्या झाल कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि फोन तुने ही किया था क्या मैंने किया और मारा भी मैंने ही इन्हें क्यों मारा तुम जिस चोरों के ग्रूप कर ढूंड रहे हो वह यह है इसलिए मार दिया तो पुलिस को बताना चाहिए ना खुदी मार ढालेगा अरश्धिम अच्छा किया तो ऐसा करोगे किसी को समझ में नहीं आता रात को जो तुमने कहानी बताई मुझे बहुत ही गुस्सा आया और उन कमिनों को मैंने बुरी तरह मार दिया मैंने तो बहुत ही अच्छा ही किया पर यह इन्हें समझना चाहिए ना देखते हैं क्या होता है इसका दिमाग थोड़ा धिले लगता है यह गिने आ गई क्या मुझे लगा था नहीं आओ गे मैं कितना चिंतित्था पता है तुम्हें यह सब देख के तुम फिक्र मत करो कुछ नहीं होगा रोकियो रही हो मैं कह रहा हूं ना बहार रहा जाओंगा किसी से बात कर रहा है पर वो हमें दिखाई नहीं दे रहा है उसकी चिंदा छोड़ो रामकिष्णा कोट में सब्मिट करो उसे ठीक है सर यह रॉनर कोटी नाम का यह आपराधी इसने चिंदान पॉड़ी नाम के गाउं में परसो राद को 15 लोगों का बहुती बेरहमी से कटल कर दिया इसलिए मैं यह सर थोड़ा रुकेंगे क्या बाला नाम की अपराधीने अरे एक ऐसी भाशा है सर थोड़ा ध्यान से तो बुलिए हम गाउवाले बहुत अच्छे से बात करते हैं और आप मुकदमा लड़े हो पर मेरे लिए लड़ने वाला यहां कोई भी नहीं है इसलिए मेरा मुकदमा म मैं खुदी उनको बताऊंगा सर आप बैट जाईए तुम बोलो सर मैंने जिन 15 लोगों को मारा है उन्होंने पुलूर नाम के गाउं में 74 लोगों को बुरी तरह मार दिया बच्चों को दीवार पर पटक कर मारा है और तों को उनके कपड़े निकाल निकाल कर मारा है इसलि वहीं अपराधी हैं और उसके लिए मेरे पास एक गवाह है लेकरन वो किसी को दिखाई नहीं देती और नहीं सुनाई देती हैं अब कैसे बताऊं सर कैसे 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 हां सर उन बहातर मरने वाले लोगों की पोस्ट मोटम रिपोर्ट तो आपके पास होगी ना सर उनमें एक एक को कैसे मारा है वो मैं बताता हूं उसमें वैसे ही लिखा होगा कि नहीं वह देख लीजिए सर वहां पर बैठी कियो है इधरा हां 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 तुझे कैसे मारा था बता तुझे कैसे मारा था उबता मेरे गले पर चाकु रखिया उसे काट दिया था पार्वती नाम की लड़की की रिपोर्ट देकिए सर उस लड़की को ऐसे चाकु रख कर कांड दिया था सर उसमें हिसे तुम्हारे पिटा को कैसे मारा था सा किश्रीणिवास राओ नाम को नाम की रिपोर्ट देखिए सर उसे तो मूव बन करके चाकू मार मार के काड़ दिया था इस तरह का विचित्तर केस मैंने अपनी पूरी जिंदगी में ना तो कभी सुना और नाहीं देखा और इसी लिए मैं क्या बोलू मेरी समझ में नहीं आ रहा है मैं समझ गया सर मैंने जो कुछ भी कहा है तो मैं भी उन चोरों में से एक हुए ऐसा आप सोच रहे हो ना पर यहां पर बात यह है कि आप जैसा सोच रहे हैं कि उन 15 लोगों के साथ यह कहानी बंध हो जाएगी तो मैं उसे दिन उन्हें पकड़वा देता सर पर इन सबसे बड करना चाहिए इसलिए मैं यहां तक आया हूं सर अब कर दो है कि अधार गावाले हैं फिर भी कभी कभी जरूत पढ़ने पर हम भी फोन इस्तिमाल करते हैं सर आपको जो भी प्रूफ चाहिए वो इसमें है पुलिस अधिकारी को मारना अपराद है पर वो अपराद एक बड़े गुनेगार को मारने के लिए किया गया है इसलिए यह आदालत इसे इतना बड़ा अपराद नहीं मानती है और इसे साथ साल की साधारन सजा देती है अरे वाह तुम यहीं पर हो क्यों कोट के बाद तुम साथ साल मुझे बिल्कुल भी नहीं दिखी जिस काम के लिए थी वो काम तो हो गया ना तुम्हें छोड़कर मैं कहां जा सकती हूं मुझे जाने के लिए तुम्हें भी साथ ले जाना होगा न क्यों चलोगी क्या ओ नहीं रहने दो तुम भी मच जाओ और मुझे मिमत लेजा हम दोनों ऐसे ही रहेंगे आओ आजा आजा पलंग मस्कूत है क्या है और क्या करने के लिए यह लो बेटा चावल लो बढ़िया से सब्जी लो और खुब अच्चे से खाव बेटा हां पापा कितनी बार बोलू इसे भी थाली दिया करो थाली किसे इसको पापा दोना पापा तेरी मा कसम मुझे कोई दिखाई नहीं दे रहा है या पापा मुझ कोई अच्छा लगेगा सच में यहां कोई भी नहीं है ठीक है बेटा तुम दोनों मिया भी भी अच्छी तरह से काऊ अच्छी दिखाओ मैं किलाओ इस वर्णा की पूजा को ज्यादा ही हो गई है मेरा कम बढ़ गया है यह अंदर क्या हो रहा है है यह वह यह तोता अरुछ अरुछ यह बारो वादी मेरी किसमतिक रहा हूँ क्या करूँ मैं इसका मेरी समझ में नहीं आ रहा है रे मेरी किसमत